इस वीडियो में है क्लास 9th के एक्सरसाइज 14.3 का क्वेश्चन नंबर 8। क्वेश्चन में दिया है a random survey of the number of children of various age groups playing in park was found as follows. अलग अलग एजेस के बच्चों पर एक सर्वे किया जाता है जो पार्क में खेल रहे होते हैं और उनसे हमें ये डाटा मिलता है। यहाँ पे हमें क्लास इंटरवल दिया गया है एजेस इन ईयर्स में और यहाँ पर दिया गया है नंबर ऑफ चिल्ड्रन या फिर कह सकते हैं फ्रीक्वेंसी। सो जो भी हमें ये डाटा दिया है इसका हमें करना क्या है, तो यहाँ पर दिया है draw a histogram to represent the data above. जो ये डाटा है इसको हमें हिस्टोग्राम पर रिप्रेजेंट करना है और ये हिस्टोग्राम डिफरेंट होगा हमारे प्रीवियस क्वेश्चन से, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं जो क्लास इंटरवल है, क्लास साइज जो यहाँ पर है इन इंटरवल्स का वो डिफरेंट डिफरेंट है। यहाँ पर 1 का डिफरेंस है, यहाँ पर भी 1 का डिफरेंस है, लेकिन यहाँ पर डिफरेंस हो जाता है 2 का। इसी तरह से यहाँ पर भी डिफरेंस हो जाता है 2 का, यहाँ पर 3 का, यहाँ पर 5 का, यहाँ पर 2 का। क्लास साइज यहाँ पर अलग अलग है, इसलिए हिस्टोग्राम भी हमारा डिफरेंट होगा। सो हिस्टोग्राम बनाने के लिए हमें दो चीज़ों की ज़रूरत होगी, विड्थ ऑफ क्लासेस और लेंथ ऑफ रेक्टेंगल। इन दोनों चीज़ों को किस तरह से फाइंड करेंगे ये देखते हैं। पहले आ जाते हैं विड्थ ऑफ क्लासेस पर। सो विड्थ ऑफ क्लासेस किस तरह से फाइंड करेंगे, बिल्कुल सिंपल है। जो हमारा क्लास इंटरवल दिया गया है इसके डिफरेंस को ही कहा जाता है विड्थ ऑफ क्लासेस। सिंपली क्या करेंगे, जो हमारी बड़ी वाली टर्म है उसमें से छोटे वाली टर्म को माइनस कर देंगे। तो यहाँ पर बड़ी टर्म है 2, छोटी टर्म है 1, 2 में से 1 को माइनस करेंगे तो यह आ जाएगा 1, यानी कि इस वाले के लिए हमारी विड्थ ऑफ क्लासेस हो जाएगी 1। बिल्कुल इसी तरह से आगे जाएंगे, 3 में से 2 को माइनस करेंगे तो यहाँ पर भी आ जाएगा हमारा 1। बिल्कुल इसी तरह से यहाँ पर क्या आएगा, 5 में से 3 को माइनस करेंगे तो आ जाएगा 2, ये आ गया हमारा यहाँ पर 2। इसी तरह से आगे जाएंगे, 7 में से 5 को माइनस करेंगे तो आ जाएगा 2, तो फिर से यहाँ पर आ गया 2। नेक्स्ट वाले में क्या होगा, 10 में से 7 को माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा 3। इससे आगे वाले में क्या होगा, 15 में से 10 को माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा 5। इससे आगे क्या होगा, 17 से 15 माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा 2। सभी विड्थ ऑफ क्लासेस हमने फाइंड कर ली हैं। अब बारी आती है लेंथ ऑफ रेक्टेंगल की। इसको किस तरह से फाइंड किया जाएगा, इसका एक फॉर्मूला लिख देता हूं मैं यहाँ पर। लेंथ ऑफ रेक्टेंगल फाइंड करने के लिए अप्लाई करेंगे ये फॉर्मूला, फ्रीक्वेंसी अपॉन में विड्थ मल्टीप्लाई में लोवेस्ट विड्थ। इसको फर्स्ट वाले रो में अप्लाई करते हैं। यहाँ पर फ्रीक्वेंसी है 5, विड्थ है 1 और लोवेस्ट विड्थ क्या है इन सभी में से 1 ही है। सो इसको अप्लाई कर देते हैं। फ्रीक्वेंसी कितनी है 5 अपॉन में विड्थ कितनी है फर्स्ट रो में 1 और मल्टीप्लाई में लोवेस्ट विड्थ, लोवेस्ट विड्थ इन सब में क्या है 1 ही है। सो यहाँ पर इसमें लोवेस्ट विड्थ की जगह आ जाएगा 1। इसको कैलकुलेट करेंगे तो आ जाएगा 5। ये आ गई हमारी length of rectangle first row के लिए। सो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ 5।
बिल्कुल इसी तरह से इस वाली रो के लिए फाइंड करेंगे लेंथ ऑफ रेक्टेंगल। तो यहाँ पर फ्रीक्वेंसी है 3, विड्थ ऑफ क्लासेज है 1, तो ये क्या होगा 3 अपॉन में 1 मल्टीप्लाई में लोवेस्ट विड्थ, लोवेस्ट विड्थ हमारी सेम रहेगी 1, सो मल्टीप्लाई में यहाँ पर कर देंगे 1 इक्वल्स टू में क्या आ जाएगा, सिंपली कैलकुलेशन है, 1 से 3 को डिवाइड करेंगे तो 3 ही रहेगा और 3 को 1 से मल्टीप्लाई करेंगे 3 आ जाएगा, तो इक्वल्स टू में आ जाएगा 3। सेकेंड वाली रो के लिए लेंथ ऑफ रेक्टेंगल आ गई हमारी 3। अब आ जाते हैं थर्ड रो पर। यहाँ पर हमारी फ्रीक्वेंसी है 6, विड्थ ऑफ क्लासेज है 2, इसके लिए फाइंड करते हैं लेंथ। तो सिंपली क्या होगा हमारा 6 अपॉन में 2 मल्टीप्लाई में लोवेस्ट विड्थ यानी कि 1, इसे लिख लेते हैं 6 अपॉन में 2 मल्टीप्लाई में 1, 2 से 6 को कैंसिल करेंगे 3 ज़ा पर, 3 से 1 को मल्टीप्लाई करेंगे 3 1 ज़ा हो जाएगा 3। थर्ड वाली रो के लिए हमारी लेंथ आ गई है 3, सो यहाँ पर आ जाएगा 3। बिल्कुल इसी तरह से नेक्स्ट वाले में जाएंगे 12 अपॉन में 2 मल्टीप्लाई में 1, तो यहाँ पर लिख देते हैं 12 अपॉन में 2 मल्टीप्लाई में 1, 2 से 12 को कैंसिल करेंगे 6 ज़ा पर, 6 को 1 से मल्टीप्लाई करेंगे 6 1 ज़ा 6 होगा। नेक्स्ट वाले की जो लेंथ आ गई वो हो गई 6। बिल्कुल इसी तरह से नेक्स्ट में फ्रीक्वेंसी है 9, विड्थ है 3, इनको रब करते हैं, उसके बाद इसके भी फाइंड करेंगे तो इसमें आ जाएगा 9 अपॉन में 3 मल्टीप्लाई में 1। यहाँ पर कैलकुलेट कर लेते हैं 9 अपॉन में 3 मल्टीप्लाई में 1, 3 से 9 को कैंसिल करेंगे 3 ज़ा पर, 3 को 1 से मल्टीप्लाई करेंगे 3 1 ज़ा 3 आ जाएगा। इसके लिए लेंथ आ गई हमारी 3। अब आगे क्या है, आगे वाले में दिया है फ्रीक्वेंसी हमारी 10 और विड्थ है 5, सो ये आ जाएगा 10 अपॉन में 5 मल्टीप्लाई में 1, 5 से 10 को कैंसिल करेंगे 2 ज़ा पर, इसके बाद 2 से 1 को मल्टीप्लाई करेंगे 2 1 ज़ा हो जाएगा 2, सो इक्वल्स टू में यहाँ पर आ जाएगा 2। इसके लिए हमारी लेंथ आ गई 2। अब नेक्स्ट हमारा क्या बचता है, लास्ट वाली रो। लास्ट वाली रो में आप देख सकते हैं यहाँ पर फ्रीक्वेंसी है 4, विड्थ है 2, सो यहाँ पर आएगा 4 अपॉन 2, लिखते हैं यहाँ पर 4 अपॉन में 2 मल्टीप्लाई में lowest width, lowest width same है हमारी 1, सो इक्वल्स टू में क्या आएगा 2 से 4 को कैंसिल करेंगे कितने से पर 2 2 ज़ा 4 और 2 से 1 को मल्टीप्लाई करेंगे 2 1 ज़ा 2, तो लास्ट वाले पार्ट के लिए हमारी लेंथ आ गई 2। अब जो भी हमारी ये विड्थ और लेंथ आई है इन दोनों कॉलम्स को हम नेक्स्ट पेज पर ग्राफ पर ड्रॉ करते हैं, एक हिस्टोग्राम बनाते हैं। सो ये आ गया हमारा ग्राफ। ग्राफ पर हमने यहाँ पर एक्स एक्सिस ड्रॉ कर ली और ये हो गई हमारी वाई एक्सिस। अब आते हैं हमारी विड्थ और लेंथ पर। विड्थ क्या होगी गाइज, विड्थ बिल्कुल सिंपल होगा, जो हम बार बनाएंगे ना यहाँ पर उसकी चौड़ाई कितनी होगी उसको कहा जाएगा विड्थ, और जो यहाँ पर बार बनाएंगे उसकी हाइट, उसे कितना ऊंचा बनाना है वो होगा लेंथ। तो सिंपली फर्स्ट वाली रो में हमारा क्या है, विड्थ है 1 और लेंथ है 5, यानी कि हमारा जो बार होगा वो 1 से शुरू करेंगे, उसकी विड्थ कहाँ तक जाएगी 1 यूनिट, विड्थ है 1 यूनिट, सो 1 से लेके 2 तक उस बार की चौड़ाई होगी और हाइट कितनी होगी, हाइट होगी 5 यहाँ तक। सो ड्रॉ कर देते हैं, तो इस तरह से ये बार हम यहाँ पर बना देंगे 5 तक, ये विड्थ होनी चाहिए इसकी 1। आप स्केल का यूज़ करना है आपने, ठीक है। ये हो गया हमारा फर्स्ट बार फर्स्ट रो के लिए। अब आते हैं सेकंड रो पर। सेकंड रो में आप देख सकते हैं विड्थ है 1 और लेंथ ऑफ रेक्टेंगल है 3। सो विड्थ यहाँ पर कितनी होगी, 2 से लेके 3 तक 1 यूनिट होगी और इसकी हाइट होगी 3 तक। इसे भी ड्रॉ कर देते हैं। सो सिंपली यहाँ से इस तरह से इसे ड्रॉ कर देंगे, स्केल का यूज़ करते हुए करना है आपने। इसके बाद थर्ड रो में आप देख सकते हैं विड्थ ऑफ क्लास है 2 और लेंथ ऑफ रेक्टेंगल है 3। सो विड्थ कितनी होगी, 3 से लेके 5 तक 1 यूनिट ये, 1 यूनिट ये, 2 यूनिट की विड्थ होनी चाहिए और हाइट कितनी होगी, हाइट होनी चाहिए 3। सो इसको भी ड्रॉ कर देते हैं। यहाँ से विड्थ 2 यूनिट और हाइट 3 यूनिट, यानी कि लेंथ 3 यूनिट। बिल्कुल सिंपल है, जो भी हमें विड्थ दी गई है वो हमें चौड़ाई लेनी है बार की और जो लेंथ है वो हाइट लेनी है। अब नेक्स्ट वाले में देख लेते हैं, यहाँ पर विड्थ दी है 2 और लेंथ है 6। सो विड्थ कितनी होगी, 5 से लेके 7 तक ये विड्थ हो जाएगी और इसकी हाइट कितनी होगी, हाइट होगी 6 तक। यहाँ तक ड्रॉ कर देते हैं इसे, ये हाइट ले लेते हैं इसकी 6 तक और विड्थ यहाँ पर हो जाएगी 2। ये आ गया इसके लिए। अब नेक्स्ट में क्या है, विड्थ और लेंथ दोनों 3 3 दी गई हैं, तो इसे भी ड्रॉ कर देते हैं। विड्थ कितनी है, विड्थ है 7 से लेके 10, यानी कि 3 विड्थ हो गई, 3 यूनिट हो गई और हाइट भी कितनी है, 3 है। सो इस तरह से आ जाएगा इस वाले रो के लिए। अब नेक्स्ट में है विड्थ 5 लेंथ 2। विड्थ कितनी होगी 5। सो 10 से यहाँ से काउंट करना शुरू कर दो, 1 unit, 2 unit, 3 unit, 4 unit, 5 unit, 15 तक आ जाएगा। 10 से 15 तक 5 यूनिट विड्थ आ जाएगी और हाइट कितनी होगी, लेंथ होगी 2। सो सिंपली इसे भी ड्रॉ कर देते हैं इस तरह से, ये आ जाएगा यहाँ पर। ये थोड़ा बोल्ड हो गया है, इसे चेंज कर देते हैं, जस्ट ए सेकेंड, इस तरह से इसे ड्रॉ कर देंगे। अब नेक्स्ट यानी लास्ट है विड्थ भी 2 और लेंथ भी 2, तो इसे भी सिंपली ड्रॉ कर देते हैं। ये होगा 15 से लेके 17 तक तो हो जाएगी विड्थ और लेंथ हो जाएगी हमारी 2, यानी कि हाइट, लेंथ को हम हाइट के उस पर रख रहे हैं। सो सिंपली हमारा इस तरह का ग्राफ बनेगा जिसमें आपको विड्थ और लेंथ जो बार हैं वो बिल्कुल सेम विड्थ वाले नहीं होंगे, उनमें डिफरेंस होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं बार की विड्थ है 1 यूनिट, यहाँ पर है 2 यूनिट, किसी में 3 है और किसी में 5 यूनिट भी है। सो सिंपली जो विड्थ है वो क्या होगी, उनकी चौड़ाई होगी बार की, और जो लेंथ है वो होगी हाइट, बार जो बना रहे हैं हम उसकी हाइट होगी। इस तरह का ये आ गया हमारा हिस्टोग्राम। सो इसी के साथ क्वेश्चन हो जाता है हमारा कंप्लीट।